Jai Hind. इस वीडियो में आज हम लोग समझेंगे भारत की एक नई बीमारी के बारे में, जो कोरोना के बाद ये बीमारी आया है और इससे बहुत सारे लोग कन्फ्यूजन में भी हैं और बहुत सारे लोग परेशान भी हैं कि ये बीमारी क्या है। तो चलिए हम लोग समझते हैं इस बीमारी के बारे में, ये बीमारी क्या है और किन को होता है। असल में इस बीमारी का नाम है tomato flu और बहुत सारे लोग ये समझ रहे हैं कि tomato flu का मतलब टोमेटो मीन्स टमाटर और टमाटर खाने से बीमारी हो रहा है। तो बिल्कुल ऐसा बात नहीं है, टमाटर खाने से बीमारी नहीं हो रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में ऐसा देखने को मिल रहा है कि बहुत सारे लोग टमाटर खाने से परहेज कर रहे हैं, तो ऐसी बात नहीं है, टमाटर खाने से नहीं होता है। कैसे होता है हम लोग इस पर बात करेंगे। सबसे पहले देखेंगे इस tomato flu जो बीमारी है वो खास करके एक से पाँच साल के बच्चों में देखने को मिल रहा है और भारत में, भारत के लिए नई बीमारी नहीं है, कई ब-, कई बार इस तरह का फ्लू को देखा गया है भारत में। और देखिए ये एक्सपर्ट मानते हैं कि बीमारी जो है hand foot and mouth disease है, hand foot and, and mouth disease है, यानी पैरों में देखने को मिलता है इसका लक्षण, हाथों में देखने को मिलेगा और चेहरे पर देखने को मिलता है। असल में इस बीमारी में जो है लाल लाल चकत्ते हो जाते हैं, हाथ पर, पैरों पर और चेहरे पे जो है लाल लाल धब्बे देखने को मिलते हैं और वो धब्बे जो होते हैं वो टमाटर के दाने के समान होते हैं। यही कारण है कि उस बीमारी को बोला जाता है tomato flu. टमाटर के दाने जैसे चकते चकते शरीर पर होना, शरीर पर नहीं, पैरों में और हाथों में और चेहरे पर देखने को मिलते हैं। इसीलिए इसको हैंड फुट माउथ डिजीज़ भी बोला जाता है और इसीलिए इसका नाम भी पड़ा है tomato flu डिजीज़। तो टोमेटो खाने से बिल्कुल ही बीमारी नहीं होता है, इस तरह के गलतफहमी को आप मत पालिएगा। उसके बाद देखिए रेयर इन्फेक्शन है, ये जो है रेयर इन्फेक्शन है, सबको नहीं होता है और ये बहुत तेज़ी से स्प्रेड नहीं करता है जैसे ये कोरोना कर रहा था, ये बहुत कम स्प्रेड करता है। और यह एक पुरानी बीमारी है, इसमें लक्षण देखने को मिल सकता है तेज़ बुखार, जोड़ों में सूजन आ सकता है, दर्द हो सकता है, उल्टी हो सकता है, दस्त हो सकता है, डिहाइड्रेशन और वही लाल लाल चकत्ते जो है ना आपके हाथ पर या पैरों पर या चेहरे पर देखने को मिल सकते हैं। ये हुए उसके लक्षण और ये चीज़ जो है बढ़ते जाता है, है ना, ये लक्षण जो है इसमें बढ़ते जाता है। दर्द जो है वो बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा, सूजन जो है बढ़ना स्टार्ट हो जाता है जोड़ों में। उसके बाद से बहुत तेज़ इसमें बुखार आता है। सावधानी के लिए अगर किसी बच्चे में इस तरह का लक्षण पाया जाता है तो आप उसको स्कूल नहीं जाने दें, खेलने कूदने से आप उसको रोकें। जितना भी ज़्यादा आराम करेगा उसके लिए क्या होगा, फ़ायदेमंद होगा। उसको अधिक से अधिक जो है ना पानी वगैरह पिलाया जाए, जूस वगैरह पिलाया जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही। Jai Hind.